वेल्कम फ्रेंड्स तुदी मनी फोर मी एक्विटी सर्विसेज तुड़े वियर गएंग तुस्टॉक्स दाइज बीफ उडिलिटीज एंड थर्मक्स सु यहां पर हम दो चार्ट का अनलेसिस करेंगे बेस्ट ऑन दी डेली डाइम फ्रेम यहां पर दोनों स्टॉक में चार् गुड़ फ्राइडे सो दो दिन हमारे मार्केट क्लोज रहेंगे सो ओवरल हमारा विकेंड चार दिन कर आएगा देन मंडे जाके हमारा मार्केट खुलेगा तो लेट्स काम टू दी चार्ट अन देन विल डिसकस लेवल सैंड सपोर्ट रजिस्टन्स तो यहां पर आप जै जालते हो तो वॉल्यूम यहां पर एवरेज वॉल्यूम से डबल नहीं ट्रिपल है ओके सो बहुत अच्छा का सा बाइंग आया है थर्मैक्स के अंदर सो अगर हम इसको जूम आउट करते हैं सो और आल ट्रेंड में देखू इसका सो और ट्रेंड इस अप यहां पर मैं दे ग्रोसवर दिया मतलब यहां पर जीसिक किसी ने बेचा था जो भी सेलर था बिक बीर्स था तो उसका जो भी कॉंटिटे यहां पर पूरा निकल गया दन यहां पर इतना बड़ा वॉल्यूम बनाये मतलब यहां पर बिक बुल्स ने हैंड ले लिया है मतलब स्टॉक के इन एंवर्य जोडल का कनफरमेशन है लाग दिस यहां पर मैं एक ऐसा रजिस्टेस्टेस्टन्स प्लॉट कर दू रैंडम ली शोडर वन हैड एड और शोल्डर टू स्टॉ इद पॉजिटिव सेंडिमेट्स इदिद पॉजिटिव इद पॉजिटिव कनफरमेशन आ ओफ और उपर जाने के लिए रेडी हो चुका है सो क्वेश्चन इस के आसपास शेर का प्राइस क्लोज हुआ है यहां पर खरीदना चाहिए कि नहीं चाहिए क्या यह रहता है मैं चाहिए अगर कंपनी के फंडमेंटल स lá KP आध ग्रबी यहां से इस इस चार्थ चांगे और बुलेश नहीं की share की price again 2500 तक जानी छी है because there is no any resistance यहाँ पर lifetime high के यहाँ पर trade कर रहा है तो आपर कोई resistance ही नहीं है चार्ट के ऊपर so I am expecting 2500 in coming one or two weeks दो तीन week के अंदर में यहाँ पर 2500 expect कर रहा हूँ यह थोड़ा ज्यादा भी time ले सकता है but I am expecting and major support is 2100 okay and then second small support is around 1950 1920 के आसपास जो है वो second support है यहाँ पर आएगा it was our demand zone and this resistance now became a support यह support बन चुका है so यहाँ पर हम current level से भी इसको खरीच सकते है यह फिर आप safe player हो तो आप dip dip मतलब नीचे आने के बाद यह support के पास खरीच सकते हो बट यह support के पास आएगा ने आएगा that is the main question so depends on a market situation global sentiments अगर global sentiments वाप है थोड़े से थोड़े बहुत अगर negative होता है so share का price नीचे आएगा okay so that time you can take a buy call near this support but exactly आएगा ने आएगा we can't say हम बोल नहीं सकते है because it is a market okay so अगर आता है मिलता है so you can buy it otherwise आपको लग रहा है कि आसे नीचे आएगा ऊपर चला जाएगा so आपका जो भी average price it is around I think 2200 80 के आसपास जो भी 80 70 के आसपास आपका average buy price हो जाएगा average करना बोलते है इसको partial entry and I'll keep my stop loss अगर वो 2100 के नीचे अगें नीचे आके यह support तोड़ता है और यह आपे close होता है so I'll book loss and I'll exit my position okay so I am bullish on a thermax now we are going to see chart of a BF utilities यहाँ पर BF utilities का chart है यहाँ पर BF utilities का chart अगर हम देखे so मैं यहाँ पर यह चार्ट को zoom out करता हूँ overall line chart लगा के so stock की अगर मैं बात करूँ so overall train यहाँ से देखता है so it was a down यहाँ से यह down था but यहाँ पर अगर यह बात करें so stock ने यहाँ शेयर की price ने यहाँ से जो train उसका change किया यहाँ से उसने train change के यह जो नया bottom है यह previous bottom के ऊपर बना then stock ने अच्छा rally दिया with good volumes but again stock now coming down stock यहाँ से बात करें तो यह नीचे आ रहा है okay so यह short term का train जो है मुझे down लग रहा है but it is trading near a strong support zone यह support zone के आसपस यहाँ पर stock trade कर रहा है so let's come to the short scenario यहाँ पर short scenario के ऊपर आता है और यहाँ पर बात करते है so यहाँ पर मैं support draw करता हूँ यह एक support है मेरा strong support now यहाँ से अगर मैं बात करूँ so trend is down so I can draw one train line that is a downtrain line and that will work like a resistance यह resistance की तरह work करेगा okay now अगर हम यहाँ पर देखे तो देखिए आज की share की price यहाँ पर exactly train line resistance के आसपास ही आके रुकी है okay और मैं candle लगा दू यहाँ पर candle chart so यहाँ पर देखिए share की price का जो लेग है लेग यह train line resistance के ऊपर बना है high point जो है train line resistance के ऊपर है that means share की price ने यहाँ से कोशिश की ऊपर जाने की मतलब यह resistance ब्रेक करने की कोशिश की बट यह unsuccess रहा और share की price नीचे आके train line resistance के नीचे ही close हो गई that means still this train line resistance is working यह train line resistance जो भी है वो work कर रहा है so now we are expecting some correction from this level यहाँ से मैं correction expect कर रहा हूँ correction आएगा and then fresh rally आता है then breakout आता है तो that time we will take a buy call but उसके पहले अगर मैं support level के आसपास अगर देखू support level के आसपास का जो भी scenario होता यह scenario so there was a double bottom confirmation bottom one bottom two यहाँ पे share की price ने दो bottom बनाए और यहाँ से एक अच्छा कासा यह zone ने उपर की तरफ तोड दिया and volume was also good so यहाँ से share की price ने chart के उपर confirmation दे दिया था but still trend is down but I am expecting some correction and then rally and then breakout so यहाँ पे कुछ correction आता है so we will prefer to buy this stock near this support and then I will wait for a breakout otherwise मैं safe trading करना है so मैं stock correction के बाद अगर breakout देता है that time I will take a buy call on a BF utility BF utility यह दो stock है कि जो बहुत अच्छे काचे gainer थे आज के दिन मैं और chart भी इनका बहुत अच्छा है और fundamental की बात करे so fundamental is also good यह stock का भी अगर मैं business का बात करू so BF utilities limited is engaged in the generation of electricity through the wine mills okay infrastructure activities so आज के अगर market की बात करें so बहुत सारे जो stocks है जो real estate से related है उनके अंदर बहुत अच्छी कासी buying आई है और उस sector के अंदर से मुझे यह दो stocks बहुत अच्छे लग रहा है कि जो चार्ट के उपर उपर जा सकते है so we are bullish on these both stocks but still BF utility the current higher price is not good to buy now I'll prefer to buy Thermax right now and I'll wait for some correction in BF utility otherwise I'll wait for a breakout so I hope friends यह video आपको पसंद आएगा और यह जो levels है यह आपको help करेंगे आपके analysis के अंदर but still मैं आपको बता दू it is not a advisory it is just a study so आपको आपके trade लेने के पहले आपको आपके advisor से advisory लेना है या फिर आपको आपका खुद का analysis यह आपर add करना है current price है 392 so I'll try to prefer buy near this 340 यह मेरा एक buyings होन है यह आपर मैं buy करूंगा otherwise buy above this 400 के breakout के बाद मैं buy करूंगा buy on a breakout otherwise buy in a dip यह मेरा strategy रहेगा यह BF utilities के अंदर और Thermax के अंदर रहेगा buy from the current levels otherwise buy in a dip near 2100 that's it bye bye friends keep in touch अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको यह अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अलड़ी सब्सक्राइब हो तो आप हमारे ओल्ड वीडियो को व्यू कर सकते हो जिसके अंदर लेमन ट्री है वोल्टास है अपोलो होस्पिटल है टाइटन है जिसके अउपर हमने वीडियो बनाये थे और उन सब स्टॉक्स ने स्टैकेर